तो कैसे आप लोग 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 लोग।
Hi ladies and gentleman, I hope you are doing well. तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही होंगी दोस्तों। तो दोस्तों यहां पर यूपीएससी ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि जो हमारा यूपीएससी का जो प्रीलिम्स जो एग्ज़ाम है वो कब होगा, कितने तारीख को होगा, तो उसी से संबंधित ये एक छोटा सा वीडियो है जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि आपको फ़ायदा ज़रूर पहुंचेगा इस न्यूज़ से, ठीक है, आपको अपडेट ज़रूर मिलेगी। तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। तो चलते हैं, बढ़ते हैं कि क्या नोटिस आया है उसे हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो दोस्तों ये जो यूपीएससी के थ्रू, संघ लोक सेवा आयोग के थ्रू जो ये नोटिस आया है उसे हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर reschedule re rescheduling of the civil services preliminary examination 2021। तो यहाँ पर ड्यूटी, यहाँ पर, यहाँ पर बताया गया है कि कोरोना वायरस की वजह से यहाँ पर जो ये डिसीजन लेना पड़ रहा है, तो ये किसकी वजह से लेना पड़ रहा है, नोवेल कोरोना वायरस की वजह से, ठीक है। यूपीएससी ने यहाँ पर कहा है कि जो 2021 का जो प्रीलिम्स जो एग्ज़ाम होने वाला है उसे यहाँ पर रीशेड्यूल किया गया है, और जो पहले जो शेड्यूल था वो 27 जून, ठीक है, वो क्या था, वो 27 जून 2021 को था दोस्तों, ठीक है, 27 जून 2021 को था। वन सेकेंड, चलिए क्या था वो 27 जून 2021 को था दोस्तों, लेकिन अब इसे कर दिया गया है 10 अक्टूबर, ठीक है। अब इसे क्या कर दिया गया है, अब इसे कर दिया गया है, वन सेकंड गाइस, क्या हो गया ये, ठीक है, अब इसे कर दिया गया है 10 अक्टूबर 2021 को कर दिया गया है। यानी कि जो अब जो आपका जो एग्ज़ाम होगा वो कब होगा, वो होगा प्रीलिम्स एग्ज़ाम जो होगा वो आपका 10 अक्टूबर 2021 को होगा। पहले जो 27 जून को होने वाला था वो अब 10 अक्टूबर 2021 को होगा दोस्तों। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन जारी रखिएगा और मैं आशा करता हूं कि आपको ये छोटा सा वीडियो यूज़फुल, यूज़फुल लगा होगा। तो अगर आपको यूज़फुल लगा तो आप इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना दोस्तों बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप मेरे साथ बने रहिए। Bye bye, see you and thank you.
माँ की दुआएं और फैंस का प्यार है मुझे विश्वास।